हम आपको दो तरीके के साइनेप्स बताते हैं जो हमारी बॉडी में है। दो तरीके के साइनेप्स बताते हैं। एक बताते हैं Chemical synapse Vs Electrical synapse. सबसे पहले तो ये समझ लेना कि ये दोनों देखो दिया है आपके एनसीईआरटी में, भले आप लोगों ने पढ़ा है नहीं पढ़ा है, दिया है, है ना, और अपनी भाषा में उसने लिखा है। Chemical synapse versus electrical synapse. सबसे पहली चीज तो ये मोस्ट कॉमन है, ज्यादातर यही है। और दूसरी क्या है, ये रेयर है, रेयर बहुत कम होता है, हार्ट वगैरह में कई कई जगहों पे ऐसा देखने को मिल सकता है। Chemical synapse कैसा होता है, जैसे मान लो Chemical synapse का हम एक डायग्राम बना रहे हैं आपके सामने। ये प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन और ये पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, और जैसा हमें हमने अभी ये बनाया, ये वाला Chemical synapse है कि केमिकल मतलब न्यूरोट्रांसमीटर की हेल्प से यहाँ पे क्या होगा आपको देखने को मिलेगा। प्लीज बी अटेंटिव। यहाँ पे आपके पास साइनेप्टिक वेसिकल हैं और इसके अंदर न्यूरोट्रांसमीटर भरे हुए हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या भरे हैं, न्यूरोट्रांसमीटर भरे हैं। इसके बाद आपके पास यहाँ रिसेप्टर हैं अगली न्यूरॉन पे, ठीक है। आपके पास क्या प्रेजेंट है, रिसेप्टर, और ये अपने रिसेप्टर से बाइंड करेगा और रिसेप्टर से बाइंड करेगा तो इम्पल्स यहाँ से अगली न्यूरॉन में एंटर करेगा। जानते हैं Electrical synapse कैसे होते हैं? Electrical synapse जानते हैं कैसे होते हैं? ये प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन है और ये पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। आपको एक अंतर समझ में आ रहा होगा, दोनों के बीच गैप, इसमें बिल्कुल भी साइनेप्टिक गैप नहीं होता और आप कह सकते हैं ये दोनों आपस में किसी गैप जंक्शन से दोनों के बीच में एक गैप जंक्शन प्रेजेंट होता है और इंपल्स इस जंक्शन की हेल्प से यहां से यहां ट्रेवल कर जाता है। जैसे अंदर का चार्ज पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, तो यहां पॉजिटिव आ गया, तो मतलब अंदर का चार्ज पॉजिटिव है तो ये एक्साइटेड, एक्साइट हुई है तो ये एक्साइट हो जाएगी। और ये जो जंक्शन आपको दिख रहा है दोनों के बीच में क्या प्रेजेंट है, gap junction present, gap junction. समझो मेरी बात को बहुत ध्यान।
अब इनके क्या सिग्निफिकेंस हैं, क्या महत्व है, और हो सकता है कि आपको यहाँ पे क्या कुछ इनका ड्रॉबैक भी देखने को मिल सकता है। सबसे पहले समझो यहाँ पे, और यहाँ साइन, ना तो साइनेप्टिक वेसिकल है, ना न्यूरोट्रांसमीटर है, ना यहाँ एल जी आई सी है, लाइगेंड गेटेड Ion channels है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे। तो सबसे पहले ये मोस्ट कॉमन है और ये रेयर है, ठीक, पहली चीज। दूसरी चीज, साइनेप्टिक गैप प्रेजेंट, यहाँ साइनेप्टिक गैप ही नहीं है, साइनेप्टिक गैप एब्सेंट या बहुत छोटा सा दिख सकता है साइनेप्टिक गैप। अच्छा एक बात बताओ, साइनेप्टिक गैप प्रेजेंट है तो यहाँ पे क्या और क्या प्रेजेंट है? Synaptic vesicle present, neurotransmitter present, neurotransmitter का रोल है। यहाँ साइनेप्टिक वेसिकल नहीं है, साइनेप्टिक वेसिकल एब्सेंट है, है ना। और आप कह सकते हैं no role of neurotransmitter, no role of neurotransmitters, neurotransmitter का कोई रोल ही नहीं है। दूसरी चीज आप Chemical synapse में ये कह सकते हैं कि यहाँ पे ये स्लो ट्रांसमिशन होगा। यहाँ जानते हैं कि ये स्लो ट्रांसमिशन क्यों होता है? स्लो ट्रांसमिशन का मतलब ये हुआ कि पहले इंपल्स आएगी, फिर सिनेप्टिक वेसिकल का कोलिजन होगा, न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होगा, फिर न्यूरोट्रांसमीटर अपने रिसेप्टर से बाइंड होगा, तब जाके अगली न्यूरॉन में कंडक्शन होगा, इंपल्स जनरेशन होगा। ये फास्ट है, कुछ नहीं करना है भैया। इसमें तो अंदर जो चार्ज डेवलप हुआ है वो गैप जंक्शन की हेल्प से इसमें आ गया फटाक से, कहीं ना न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करवाना है ना उसको बाइंड करवाना है। यहाँ ये स्लो ट्रांसमिशन क्यों है भाई? क्योंकि यहाँ पे आपको सिनेप्टिक डिले भी देखने को मिलता है, सिनेप्टिक डिले प्रेजेंट, और यहाँ सिनेप्टिक फटीग भी देखने मिलता है, synaptic fatigue present, synaptic fatigue भी देखने मिलेगा। सिनेप्टिक डिले का मतलब उस इंपल्स को गैप में, जो सिनेप्टिक गैप में जो टाइम लिया जाएगा उसको सिनेप्टिक डिले कहते हैं। तो गैप ज्यादा है तो टाइम ज्यादा लगेगा वहां। और सिनेप्टिक फटीग का मतलब जो न्यूरोट्रांसमीटर पहले से रिलीज हुआ है उसको जब तक डिग्रेड नहीं करेंगे तब तक अगली न्यूरॉन, अ, जो इंपल्स है वो कंडक्ट नहीं, ट्रांसमिट नहीं होगी। यहाँ आपको नो सिनेप्टिक डिले देखना, ना तो सिनेप्टिक डिले देखने मिलेगा, ना synaptic delay, no synaptic delay, no synaptic fatigue.
ना ही आपको सिनेप्टिक फटीग भी नहीं। अच्छा, तो जब ये इतना फास्ट कंडक्शन है तो नेचर ने इसको क्यों ज्यादा नहीं बनाया? आप सोचो कि नेचर की ऐसी क्या मजबूरी थी भाई, जब ये इतना फास्ट कंडक्शन है तो हमारे लिए तो बहुत अच्छा होना चाहिए, इसको नेचर ने क्यों नहीं बनाया? कुछ तो इसके पीछे का म-, वो होगा <clears throat> कि नेचर इसको क्यों नहीं फेवर करती है, ये रेयर क्यों है हमारी बॉडी में, कहीं कहीं है भी तो रेयर क्यों है? बताइए, कोई बता सकता है मुझे? कोई बता सकता है क्या इस बारे में? किसी का कुछ थोड़ा सा भी माइंड अप्लाई हो सकता है क्या यहाँ पे कि अगर ये फास्ट कंडक्शन है, यहाँ ना न्यूरोट्रांसमीटर और सेल की एनर्जी भी बच रही है ना भाई, न्यूरोट्रांसमीटर बनाना, उसको पैक करना, उसको फिर बाइंड कराना, फिर रिलीज कराना, कितनी सारी एनर्जी बच रही है उस न्यूरॉन की। तो why nature doesn't favour this type of synapse, although this is very faster than chemical synapse? Because, समझ रहे हो? कोई बताए, हम आपके, अ, जो है थोड़ा सा हम आपके वो देखना चाहते हैं, आपका अपना व्यू देखना चाहते हैं। Not a single answer yet. कोई बता दे भाई, अपना थोड़ा सा दिमाग अप्लाई करिए। नहीं, नहीं बताएँगे। अरे कोई आंसर नहीं आ रहा। देखिए हम बता रहे हैं। अरे मेरा कमेंट, मेरी आवाज तो जा रही है। मैम नर्व डैमेज का चांस उसमें ज्यादा होगा। स्मृति त्रिपाठी, नहीं ऐसा, ये कोई लॉजिक नहीं। सिंगल एक्सॉन, नहीं नहीं नहीं, ये कोई लॉजिक नहीं। Because type of impulse can not be moderate here. आप इसे एक्साइटेटरी मतलब अगली न्यूरॉन में हमेशा, ये इलेक्ट्रिकल तो है ही, सिंपल सी बात है, इलेक्ट्रिकल है। अगली न्यूरॉन में यहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर का रोल है, तो अगली न्यूरॉन को एक्साइट भी किया जा सकता है, इनहिबिट भी किया जा सकता है, बट यहाँ अगली न्यूरॉन हर बार एक्साइट ही होगी, उसे आप इनहिबिट नहीं कर सकते, because there is no role of neurotransmitter. पहली न्यूरॉन एक्साइट है तो वही प्लस चार्ज ही उस गैप जंक्शन से अगले में जा रहा है, अगली neuron all always be excited, can not be inhibited. कभी भी अगली न्यूरॉन नेक्स्ट न्यूरॉन इनहिबिट नहीं की जा सकती। और जरूरत पड़ेगी इनहिबिट करने की तो क्या करोगे?
Are you getting my each and every point? यहाँ पे आपका अगले, मतलब अगले न्यूरॉन में एक्साइटेटरी और इनहिबिटरी पोस्ट साइनेप्टिक पोटेंशियल दोनों जनरेट हो सकता है, और यहाँ पे हमेशा एक्साइटेटरी पोस्ट सिनेप्टिक पोटेंशियल ही जनरेट होगा। Are you getting my each and every point? जल्दी से बता दीजिए एक बार। So type of impulse can not be moderated here. ठीक, जल्दी बता दीजिए एक बार, सभी को समझ में आ रहा है?